हम सबने अपने बचपन में एक अफवाह ज़रूर सुनी होगी कि हमारे school के पीछे या हमारा school जहाँ बना है वहाँ पे कभी कब्रिस्तान हुआ करता था। पर क्या आप जानते हैं, भारत समेत ऐसे कई सारे देश हैं जहाँ पर जगह की कमी को देखते हुए कब्रिस्तान की जगह पर school बनाए गए। पर इन सबसे अलग और सबसे रहस्यमयी है Saint Anees Indian residential school, जो कि canada में है। ये सिलसिला शुरू हुआ 1880 में, जब कैनेडियन गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर पास किया, जिसके चलते डेढ़ लाख बच्चों ने रेजिडेंसी स्कूल्स में एडमिशन लिया। और ऑर्डर था फर्स्ट नेशन यानी इंडियंस, इन्यूइट्स एंड मेटिस यानी canada से सटे इलाकों में रहने वाले लोग जो उस समय canada में रह रहे थे पर वहाँ के नागरिक नहीं थे, उनके सात से सत्रह साल के बच्चों को रेजिडेंसी school में एडमिशन लेना होगा। और दावा था फ्री एजुकेशन। ये school फेडरल गवर्नमेंट और क्रिश्चियन मिशनरी साथ में मिलकर चला रहे थे, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा फंडिंग हो रही थी। और फिर शुरुआत हुई 130 रेजिडेंसी स्कूल्स की। जिन बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए उनके पेरेंट्स उनका एडमिशन करा रहे थे, उन्हें इस चीज़ की भनक तक नहीं थी कि वो दोबारा इन बच्चों से कभी नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि school में एजुकेशन के साथ साथ किया जाता था Cultural Genocide. Cultural genocide यानी अपनी लैंग्वेज, अपना रहन सहन का तरीका, अपना रिलीजन सब छोड़ना होगा और अपनाना होगा canada की लैंग्वेज, वहाँ का रहन सहन का तरीका और स्पेशली क्रिश्चियनिटी धर्म। एडमिशन के बाद लड़कों के बाल काट दिए जाते थे, students के सामने ही उनके ट्रेडिशनल कपड़ों को आग लगा दी जाती थी और यूनिफॉर्म पहनने के लिए फोर्स किया जाता था। पेरेंट्स से मिलने की परमिशन नहीं होती थी और ना ही पेरेंट्स को बच्चों से मिलने की परमिशन दी जाती थी। काफ़ी पेरेंट्स ने कंप्लेंट करने की भी कोशिश की, पर पुलिस ने उनकी नहीं सुनी, क्योंकि इन सब में गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी। केवल और केवल एक साधन था बात करने का और वो था लेटर। वो भी वो तभी लिख सकते थे जब उन्हें school अलाउ करे और अपनी फर्स्ट लैंग्वेज में नहीं बल्कि canada की ऑफिशियल लैंग्वेज जो उस समय में इंग्लिश हुआ करती थी, जो काफ़ी बच्चे लिख नहीं पाते थे और कुछ पेरेंट्स समझ नहीं पाते थे। साथ ही ये मुश्किलें और बड़ी लगने लगी जब जेंडर बेसिस पे सॉर्टिंग की गई। लड़कों को अलग रखा जाने लगा, लड़कियों को अलग, जिस वजह से काफ़ी सारे भाई बहन एक दूसरे से अलग हो गए। पढ़ाई के साथ साथ उन्हें काम भी करने पड़ते थे। लड़कियों को कुकिंग, क्लोथिंग, वॉशिंग क्लोथ्स ऐसे काम दिए जाते थे और लड़कों को फार्मिंग, कारपेंटिंग ऐसे काम जिससे चर्च को कमाई हो। थोड़े ही समय में चर्च को अच्छी खासी कमाई होने लगी और ये देखते हुए फेडरल गवर्नमेंट ने फंडिंग करनी बंद कर दी, जिस वजह से सारा बर्डन चर्च पर आ गया और चर्च ने उनके वर्किंग आवर्स ज़्यादा बढ़ा दिए। अब बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा काम कर रहे थे क्योंकि उन्हीं के पैसों से उनका school चल रहा था।
इस दौरान काफ़ी सारे स्कूल्स फाइनेंशियली अनस्टेबल हो गए, जिस वजह से 1931 में 130 से घट के सीधा 80 रेजिडेंसी स्कूल्स ही रह गए थे। कुछ स्टूडेंट से ऐसे हालात सहन नहीं हो रहे थे। जब कोई हॉस्टल से भागने की कोशिश करता या किसी भी तरीके से अपने पेरेंट्स से मिलने की कोशिश करता तो उसे घर भेजने की बजाय उसे दफन करना ज़्यादा बेहतर समझा जाता था। समय बदला, सरकारें बदली और आखिर में 1996 में आखिरी residential school भी बंद कर दिया गया। पेरेंट्स के काफ़ी दबाव के बाद इंक्वायरी शुरू करी गई, जिसमें school की नींव में से 1300 से ज़्यादा बेनाम कब्रें मिली, जो सारी बच्चों की थी, और साथ ही 6000 से ज़्यादा बच्चे मिसिंग थे, जो आज तक मिसिंग है। इंक्वायरी के दौरान school के स्टाफ ने ये भी बताया कि कुछ बच्चों को ज़िंदा भी जला दिया गया था। अब जो 6000 बच्चे मिसिंग हैं, कोई नहीं जानता वो दफना दिए गए, जला दिए गए या फिर गुम हो गए। मौजूदा हालात की बात करें तो ये केस आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ canada में चल रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो don't forget to hit the like button and ऐसे ही और facts and information के लिए do subscribe newbie production.